Hello friends, Hindi audiobook में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं Best Business Books की। बिजनेस बुक्स में सबसे अच्छी जो बुक्स हैं वो कौन कौन सी है? इनमें सबसे पहले है Influence the Psychology of Persuasion. इसे Robert Cialdini ने लिखा है। Influence पर यह एक क्लासिकल बुक है। इसके द्वारा हम मनोवैज्ञानिक प्रभावों को समझ सकते हैं कि लोग हाँ क्यों कहते हैं और इन हाँ कहलवाने वाली तकनीकों को हम कैसे लागू कर सकते हैं। डॉक्टर रॉबर्ट प्रभाव और Influence के हो रहे तेजी से विस्तार के क्षेत्र में एक बेहतरीन विशेषज्ञ हैं। उनके 35 साल के कठोर अध्ययन और 3 साल के एविडेंस बेस्ड रिसर्च के कार्यक्रम में लोगों के व्यवहार में बदलावों पर इस पुस्तक में अपनी सभी जानकारियां इकट्ठी की हैं। इस क्षेत्र की यह अत्यधिक प्रशंसनीय बुक है। हम इस पुस्तक में उन छह यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स को सीखेंगे कि उनका प्रयोग हम एक कुशल प्रेरक बनने के लिए कैसे कर सकते हैं, वह उनके द्वारा अपने खिलाफ हो रहे प्रभावों से हम अपना बचाव कैसे करेंगे। ये प्रिंसिपल हमारे जीवन के सभी क्षेत्रों में हमारे गहन व्यक्तिगत बदलाव की ओर हमें कैसे ले जाएंगे, वह हमारी सफलता के लिए इनका प्रयोग हम एक प्रेरक शक्ति के रूप में कैसे करेंगे। Influence से संबंधित ये सभी चीज़ें हम इस पुस्तक में सीखते हैं। दूसरी पुस्तक है The E-Myth Revisited, Why Small Businesses Do Not Work and What to Do About It. इसे Michael Gerber ने लिखा है। यह पुस्तक हमें सिखाती है कि कैसे हम अपने खुद के व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं। स्मॉल बिजनेस कंसल्टेंट और लेखक माइकल ई गेर्बर ने इस पुस्तक में अपने अनुभव से प्राप्त अंतर्दृष्टि से बताते हैं कि एक सफल बिजनेस चलाने के लिए हमें कौन सी आम धारणाएं, अपेक्षाएं और यहाँ तक कि तकनीकी विशेषज्ञता कैसे मिल सकती है। गेर्बर हमें सिखाते हैं कि कैसे हम स्टेप बाय स्टेप अपने बिजनेस लाइफ में हमें आगे कैसे बढ़ना है। सबसे महत्वपूर्ण बात, गेर्बर हमें सिखाते हैं कि हम अपने बिजनेस को कैसे बढ़ाएं, उसे कैसे एक सुनिश्चित तरीके से उत्पादक बनाएं। तीसरी पुस्तक है Fooled by Randomness. इसे लिखा है Nassim Nicholas Taleb ने। यह पुस्तक हमें बताती है कि रैंडमनेस, चांस और भाग्य हमारे जीवन और हमारे काम को उससे ज़्यादा प्रभावित करते हैं जितना हम महसूस करते हैं। विशेष रूप से पूर्वाग्रह के कारण हम कई असफलताओं को भूल जाते हैं और कुछ सफलताओं को याद रखते हैं और फिर उनके कारणों और पैटर्न का निर्माण करते हैं, भले ही यह काफ़ी हद तक रैंडम रहा हो। छोटी सक्सेस को हम कड़ी मेहनत से समझ सकते हैं, लेकिन बहुत सारी सफलता आमतौर पर वेरिएंस और लक के कारण मिलती है। हमें इसे समझने के लिए इस पुस्तक को पढ़ना पड़ेगा कि यह कैसे होता है।
चौथी पुस्तक है Breakthrough Advertising. इसे यूजेन स्वार्ट्स ने लिखा है। यह केवल कॉपीराइट और विज्ञापन विशेषज्ञों के लिए एक पुस्तक नहीं है, बल्कि हर बिजनेस मालिक, मार्केटिंग विशेषज्ञ और बिक्री बढ़ाने के लिए जिम्मेदार व्यक्तियों के लिए भी एक काम की पुस्तक है। इसका कारण यह है कि इसमें बताया गया है कि बाजार की उन ताकतों को कैसे समझें जो सेल्स को कंट्रोल करती है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो जीन की यह पुस्तक मार्केटिंग की सभी यूनिवर्सल समस्याओं से निपटने के लिए एक बेहद महत्वपूर्ण पुस्तक है। पांचवी पुस्तक है Simple Numbers Straight Talk Big Profit. इसे ग्रेग क्रैबट्री ने लिखा है। यह पुस्तक बताती है कि कुछ सरल संख्याएं भी हमें बिजनेस लाभ में वृद्धि के लिए मार्गदर्शन करती है। स्मॉल बिजनेस के लिए यह फाइनेंस के रहस्य को समझने व किसी भी फाइनेंशियल ब्लैक होल से हम कैसे बाहर निकलें आदि के लिए यह एक नो फ्रिल गाइड की तरह काम करती है। यह हमें उन छोटे नंबर्स को पढ़ने व उन्हें समझाने में मदद करती है जिससे हम सब संभव हों। छठी पुस्तक आप सभी ने बहुत बार सुनी और पढ़ी है और मेरी ये फेवरेट बुक है, How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie. Hindi में यह लोक लोक व्यवहार के नाम से प्रचलित है। सातवीं पुस्तक है The 22 Immutable Laws of Marketing. इसे अल राइस और जैक ट्रोट ने लिखा है। आठवीं पुस्तक है The Power of Full Engagement. इसे जिम लोहेर और टोनी स्वार्ट्ज ने लिखा है। नौवीं पुस्तक है बिजनेस एडवेंचर्स। इसे जोहन ब्रुक्स ने लिखा है। और मार्केटिंग कैटेगरी की दसवीं बुक है What Got You Here Won't Get You There. इसे मार्शल गोल्डस्मिथ ने लिखा है। तो दोस्तों, आज हमने उन दस बुक्स के बारे में बात करी है जो मार्केटिंग क्षेत्र के किसी भी इंसान को, किसी भी व्यक्ति को पढ़नी और सुननी चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा और आपको ये जानकारी अच्छी लगेगी, इससे आप फ़ायदा उठाएंगे। इसी तरह आप हमारे साथ बने रहें। तो कल के वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट डिसीजन मेकिंग बुक्स के बारे में। आपको इसकी लिस्ट इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और यह list Hindi audio book dot com blog पर भी उपलब्ध है। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।